हेलो दोस्तों, तो कैसे हैं आप? इस वीडियो में बात करेंगे MNR versus NOS full stats plus info, यानी मैनचेस्टर ओरिजिनल्स और नॉर्दर्न सुपर चार्जर्स के बीच में जो मैच खेला जाएगा द हंड्रेड का मैच नंबर थ्री, उसके बारे में बात करेंगे। उम्मीद करता हूँ कल के जैसे ही कुछ आज भी अच्छा और डिफरेंट कर पाएँ, कुछ बाकियों से अलग, जिससे हमें थोड़ी से ज़्यादा पॉइंट मिलने के चांसेस रहे। तो ऐसा ही कुछ एनालिसिस रहेगा, लेकिन मैं हमेशा की तरह एक ही चीज़ कहना चाहूँगा, तैयारी जीत की करना हमारे हाथ में है, मैच में क्या होगा वो हमारे हाथ में नहीं है, ठीक है। फॉर एग्जांपल कल जॉर्डन थॉम्सन को लकी विकेट मिला, लेकिन रीज़न यही था कि हम जीते, वो लकी विकेट ही। लेकिन अगर हम हारते तो भी लकी विकेट से ही हारते, क्योंकि कि सामने के जो काफ़ी लोगों ने बॉलर लिया था मोहम्मद हसनैन, उनको भी लकी विकेट ही मिले थे। तो ये चीज़ आपको देख के चलनी है, बेस्ट से बेस्ट प्लेयर्स लेने की कोशिश करनी है और अपना बेस्ट तैयारी करके जाओ, मैच में क्या होता है उसको बाद में देखो। और चलिए अब वो तैयारी का वक्त आ गया, लेकिन मैं आपको एक फ्रेंडली रिमाइंडर देना चाहूँगा, जो लोग नए हैं हमारे चैनल पे, यूट्यूब पे हमें सब्सक्राइब कर ले और ज़रूर टेलीग्राम में भी जुड़ जाओ। वीडियो की डिस्क्रिप्शन में भी मैंने और टॉप के कमेंट में भी टेलीग्राम का लिंक रखा हुआ है। वेन्यू दोस्तों आज के लिए रहेगा ओल्ड ट्रैफर्ड मैनचेस्टर। बहुत इंटरेस्टिंग पिच की न्यूज़ है दोस्तों, देख के चलना। एवरेज स्कोरिंग विकेट है, एवरेज स्कोरिंग यानी कि रन जो है रिसेंटली बहुत कोई बढ़िया नहीं बने, एवरेज ही बने हैं। फॉर एग्जांपल टी ट्वेंटीज़ में आप देख लो, लगातार जो मैचेस रहे हैं वन सिक्सटीज़ का स्कोर यहाँ पे बना है और इफेक्टिव रही है ये स्पिनर्स के लिए। मैं आपको एक चीज़ बताना चाहूँगा, लास्ट सीजन जो यहाँ पे मैचेस हुए थे मैनचेस्टर में, मेरे लिए बहुत लकी रहे थे, क्योंकि मैं यहाँ पे बहुत स्मार्टली खेलता था, स्पिन को एडवांटेज देके खेलता था। इस ग्राउंड पे लास्ट ईयर बहुत स्पिन इफेक्टिव रही थी। मैं आपको बता देता हूँ, ये पिछले साल की बात है, इस साल की कहानी अलग भी हो सकती है। पहला मैच है वो हमें आज के मैच में पता लगेगा, लेकिन लास्ट ईयर स्पिन बहुत इफेक्टिव थी। आप देखो यहाँ पे आठ जुलाई 2022 को एसेक्स और लैंकाशायर का मैच हुआ। लैंकाशायर का ये होम ग्राउंड है, तो इंग्लिश टी ट्वेंटी के लैंकाशायर के मैचेस यहाँ पे आधे आपको देखने को मिले, जिसमें आठ विकेटें गई, तीन फास्ट को, चार स्पिन को, स्पिन को विकेट मिले भाई फास्ट से ज़्यादा, ठीक है। Then Warwickshire Lancashire का मैच हुआ, यहाँ नौ फास्ट को, छः स्पिन को, और यहाँ वन सेवेंटी लगभग टारगेट था और वो चेस कर दिया गया था लैंकाशायर के द्वारा, ठीक है। Then यहाँ पे तीन जून 2022 को मैच हुआ था, एक महीने पहले इस मैच से, उसमें 150 का टारगेट मिला था, वो भी लैंकाशायर ने चेस किया था। तो तीनों मैचेस लैंकाशायर चेस करते हुए जीती थी। इसमें चौदह में से आठ विकेटें फास्ट को, पाँच स्पिन को, लेकिन टोटल अड़तीस में से अगर बीस फास्ट है, पंद्रह स्पिन भी है, जो कि काफ़ी अच्छी है कंसिडरिंग कि स्पिनर्स को कम यूज़ किया जाता है फास्ट बॉलर्स के मुकाबले। और लास्ट ईयर जो मैच हुआ था बीस जुलाई 2021 पाकिस्तान इंग्लैंड का, ये most recent T twenty international है। इस मैच के बाद कोई भी इंटरनेशनल टी ट्वेंटी मैच इस ग्राउंड पर नहीं खेला गया। तेरह विकेटें गई थी, उसमें से दोस्तों ग्यारह स्पिन को गई थी, ग्यारह। अब आप कहोगे पाकिस्तान की तो चलो टीम में स्पिनर्स अच्छे खासे हैं, शादाब खान भी थे, I think Usman खा उस्मान कादिर भी खेले थे, बट इंग्लैंड से भी मोइन अली और राशिद को ही विकेटें मिली थी। तो ये आपको दर्शाता है लास्ट ईयर मैनचेस्टर ने काफ़ी हेल्प किया था स्पिन बॉलर्स को।
अब इस साल की कहानी क्या वैसी रहती है? अगर वैसी रहती है तो कुछ डिफरेंशियल खिलाड़ी हम आज देखने वाले हैं। वनिंदु हसरंगा ये मैच में नहीं खेलेंगे, one of the best spinners हैं, तो उनका ध्यान मत देना। लेकिन पार्किंसन ब्रदर्स खेलने वाले हैं और एक और स्पिनर का नाम लूंगा जिन पे ज़्यादा लोग ध्यान नहीं देंगे। Spinners could be the game changers of the day. अब आप बाद में कमेंट करके कहेंगे अगर स्पिनर्स को विकेट नहीं मिला, स्पिनर को तो विकेट नहीं मिला, ऐसा सा, लेकिन ये लास्ट ईयर तक की कहानी है जो मैंने आपको अभी तक बताई। साल भर साल में क्या होता है कि विकेट की नेचर चेंज हो जाती है, कुछ ऐसा अगर आपको देखने को मिल जाए तो ये भी पॉसिबिलिटी है। ठीक है, मैनचेस्टर ओरिजिनल्स के लिए आपको खेलते भी दिखेंगे और कप्तानी भी करते दिखेंगे Jos the boss Buttler, right hand बल्लेबाज प्लस विकेट कीपर, उनके साथ फिल सॉल्ट, दोनों ही बहुत ताबड़तोड़ जोड़ी है, बहुत ही अच्छे एग्रेसिव प्लेयर्स हैं और दोनों मुझे लगता है इन इस टीम के लिए काफ़ी ज़्यादा आप कह सकते हो इंपॉर्टेंट है। इनकी स्टार्ट काफ़ी अच्छी रह सकती है, यानी कि पचास सत्तर की पार्टनरशिप ये तीन से चार ओवर में करने वाले प्लेयर हैं, मतलब बीस पच्चीस गेंदों में पावर प्ले जो पच्चीस गेंदों का रह रहा है उसमें भी ये पचास सत्तर रन लगा सकते हैं, दोनों इतने माहिर हैं। ठीक है, उसके बाद वेन मार्टसन है, डर्बीशायर के खिलाड़ी, बढ़िया बल्लेबाज है। लॉरी इवेंस फ्रॉम ससेक्स काफ़ी बढ़िया प्लेयर है, रिसेंटली काउंटी चेंज की भी बात हो रही है, बट प्लेयर इंपॉर्टेंट है, ये जानना आपके लिए ज़रूरी है। कौन सी काउंटी से खेलते हैं वो इंपॉर्टेंट नहीं है इतना। एश्टन टर्नर बहुत बढ़िया प्लेयर है, ऑस्ट्रेलिया के लिए खेलते हैं, पर्थ स्कॉचर्स में आपने कई बार इनको देखा है कप्तानी करते हुए, बढ़िया टीम रहती है वहाँ पे इनकी और रन्स भी मारते हैं। ठीक है, फिनिशर के तौर पे ज़्यादातर खेलते हैं। Then Andre Russell है, इनको कौन नहीं जानता, बहुत इंपॉर्टेंट खिलाड़ी हैं, जिनको नहीं पता तो बता दूं आपको, ये तीन से चार ओवर भी डाल सकते हैं और रन्स तो बढ़िया मारते ही हैं, बहुत तगड़े फिनिशर हैं। फिर टॉम लेमन भी है, टॉम लेमन भी के बारे में बता दूं, देखो प्लेयर ये ठीक है लेकिन मेरे को काफ़ी इनकंसिस्टेंट लगते हैं, हालांकि किसी किसी मैच में बहुत ज़्यादा भी पॉइंट दे देते हैं, बल्लेबाजी भी और गेंदबाजी भी दोनों काम कर लेते हैं। Then सीना बॉट है, अगेन गुड क्वालिटी ऑलराउंडर, लेकिन बॉलिंग से ज़्यादा जाने जाते हैं। सिडनी सिक्सर्स के लिए काफ़ी बार आपने इनको देखा होगा खेलते हुए बिग बैश में। टॉम हार्टले हैं, लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स स्पिनर, जो कि इस ग्राउंड पर पिछले तीन मैच जो खेले हैं उसमें छः विकेट निकाले हैं। मैं फिर से बता देता हूँ, टॉम हार्टले ने पिछले अपने तीन मैचेस में इस ग्राउंड पर छः विकेट निकाले हैं, काफ़ी बढ़िया ये करे हैं इस ग्राउंड पे। तो टॉम हार्टले वैसे भी स्पिन विकेट कह रहा हूँ कि हो सकती है। सो हार्टले क्या आपका हार्ट लेके जाते हैं या आपके ओपोनेंट को हर्ट करके जाते हैं, ऐसा भी पॉसिबिलिटी है। ठीक है, रिचर्ड ग्लीसन, मैंने हमेशा से आपको बोला था डेब्यू से पहले इनकी कि इंडिया के सामने इनको खिलाना चाहिए, जब खिलाया सीधा सीधा काफ़ी विकेटें मिली थी, गुड फास्ट बॉलर, ध्यान रखना। मैट पार्किंसन लेग स्पिनर हैं, काफ़ी ज़्यादा फेमस है, अगेन डिफरेंशियल खिलाड़ी रह सकते हैं, बीस से बाईस परसेंट ही सिलेक्शन है, विकेट्स में इनका नाम कई बार आता है। ठीक है, अब लास्ट ईयर मैनचेस्टर ओरिजिनल्स के लिए कौन हीरो बना था? फिल सॉल्ट ने सात मैच में एक सौ बाईस रन किए थे, कॉलिन एकरमैन पांच मैच में अठासी किए थे, टॉम लेमन भी सात मैच में साठ रन, बटलर दो ही मैच खेले थे अड़तीस रन, हैरिसन ने छह मैच में सैंतीस। ठीक है, विकेट्स वाइज मैट पार्किंसन को देख लो, पर मैच डेढ़ विकेट निकाला है इन्होंने, यानी छह मैच में नौ विकेट। ठीक है, हार्टले सात में सात, ये वही हार्टले है जो ओपोनेंट को हर्ट कर सकते हैं। क्लासेन पाँच में छः, कैल्विन हैरिसन छः मैच में दो, ये भी स्पिन बॉलर है, और कैल्विन या कॉलिन एकरमैन पाँच मैच में एक है। वैसे तो ये क्वालिटी ऑलराउंडर है, बल्ले के साथ गेंद से भी परफॉर्मेंस दे सकते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हो Colin Ackermann second highest scorer भी थे, लेकिन कॉलिन एकरमैन को अगर खेलना है तो इस मैच में फिर या टर्नर को या टॉम लेमन को बाहर बैठना पड़ेगा।
मैनचेस्टर ओरिजिनल्स के हर एक प्लेयर का फुल स्टैट्स प्लस इन्फो मैंने यहाँ लिख के रखा है टी ट्वेंटी का। बटलर जैसा खिलाड़ी जो 600 तक रखता है वो तो आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे ही, plus opening plus wicket keeping का जिम्मा इन पे है, ठीक है। फिल सॉल्ट इनका साथ निभाएंगे, बाईस अर्धशतक है वन फोर्टी थ्री इनिंग्स में, यानी ऑलमोस्ट वन फिफ्थ या one sixth is accurate word, one six innings में पचास लगा लेते हैं, ध्यान रखना। लॉरी इवेंस जो कि एक्चुअली देखा जाए तो फिल सॉल्ट से मैचेस ज़्यादा खेले, रन्स भी ज़्यादा किए, लेकिन इनको उतने मौके नहीं मिले। एक चीज़ आपको बता दूं, ससेक्स के लिए अब से दो साल पहले इंग्लिश टी ट्वेंटी के लीड स्कोरर थे, जिस वजह से काफ़ी वर्ल्ड लीग्स में भी इनको लिया गया, जैसे पी एस एल के लिए भी सिलेक्ट हुए। प्लेयर बढ़िया है और एक डिफरेंशियल प्लेयर के तौर पे आप लॉरी इवेंस को देख सकते हो। आज इनका मैं नाम भी लूंगा एक जगह, वहां पे ध्यान देना, ठीक है। वेन मार्टसन रिकॉर्ड इनका भी बढ़िया है, थर्टी की एवरेज है, एक शतक, तेईस अर्धशतक, बाईस विकेटें भी हैं। कॉलिन एकरमैन, देखो रिकॉर्ड आप देखोगे ना सभी का बल्लेबाजी से अच्छा है, लेकिन स्टैंड आउट जो कर रहे हैं प्लेयर्स वो मेरे हिसाब से Buttler, Laurie Evans, Colin Ackermann, क्योंकि वो विकेट्स भी ले लेते हैं। Then Ashton Turner की एवरेज कम है बट ये खेलते तेज हैं, ये हार्ड हिटर हैं, ठीक है। Then Andre Russell तो भाई बढ़िया है ही। Wanindu Hasaranga is out of the tournament, इनको एक्चुअली नो यहाँ पे वीज़ा कह लो नहीं मिला, या आप कह लो कि एनओसी नहीं मिला, is correct thing. Sri Lanka के बोर्ड ने नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट नहीं दिया कि हम तुम्हें नहीं खेलने देंगे। हसरंगा का अच्छा खासा कॉन्ट्रैक्ट था, I think billion का या कितने का डॉलर्स का, और वो चले गया, मिलियन का कहना चाहिए या I don't remember exactly, but अच्छा खासा कॉन्ट्रैक्ट चले गया। तो काफ़ी गलत किया वो श्रीलंका बोर्ड ने, बट ठीक है वो उनकी मर्जी है, अब कंट्री से पहले कुछ नहीं आता। बट हसरंगा के लिए पर्सनली ग्रोथ का काफ़ी अच्छा मौका था ये, ठीक है। फिर वॉल्टर है, सीना बॉट है, रॉबिन्सन है। ओली रॉबिन्सन आपको पता ही है बढ़िया बॉलर है, बट मेरे हिसाब से यहाँ सीना बॉट खेलेंगे, ओवरसीज प्लेयर है, प्लस टी ट्वेंटी में काफ़ी ज़्यादा अच्छे प्लेयर माने जाते हैं, ठीक है। बॉलिंग में पार्किंसन है, ग्लीसन है, दोनों सन्स का ध्यान रखना। सन्स के साथ जेमी ओवरटन इंजर्ड है, वरना मैं ज़रूर जिक्र करता, अब इंजर्ड हैं। बाकी टॉम हार्टले हैं, कैल्विन हैरिसन, ये स्पिन बॉलर्स एक्स्ट्रा मौजूद है टीम में। नॉर्दर्न सुपरचार्जर्स की बात करते हैं, जिनके लिए last year Faf du Plessis injured थे, खेल नहीं पाए थे। आपको याद होगा फाफ डु प्लेसी को पीएसएल में बहुत गंदी इंजरी हो गई थी, उसके बाद से ये खेल नहीं पाए थे और पूरा द हंड्रेड इन्होंने मिस किया था। लेकिन इस साल कप्तानी करेंगे अपने टीममेट जो आरसीबी में टीममेट है इनके, डेविड विली, जो वाइस कैप्टनसी करेंगे, उनके साथ फाफ डु प्लेसी कैप्टनसी करेंगे। साथ में एडम लिथ ओपनिंग करेंगे, हैरी ब्रूक है, इनका जो बल्लेबाजी क्रम है काफ़ी अच्छा है, प्लस टॉप फोर मुझे लगता है काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। उसके बाद एडम होजे हैं, जॉन सिम्पसन है, यहाँ मुझे थोड़ी वीकनेस लग रही है। ब्रावो फिनिशिंग में आ सकते हैं, वहाब रियाज मौका, मौका रहेगा कि थोड़ी बहुत अगर जरूरत पड़े तो फिनिशिंग करे, plus left arm fast, Matty Potts right arm fast, then spin duo of Adil Rashid and Callum Parkinson. अब इनकी थोड़ी बल्लेबाजी मुझे लोअर ऑर्डर में वीक लगती है, अगर टीम वो स्ट्रेंथ करना चाहे तो रूलोफ वैंडरमर्व या डेविड वीजे को खिला सकती है। इन पर्टिकुलर रूलोफ वैंडरमर्व खेल सकते हैं कैलम पार्किंसन की जगह। कैलम पार्किंसन के बारे में आपको बता दूं, मैट पार्किंसन के ही ट्विन ब्रदर हैं। एक इंटरेस्टिंग फैक्ट बताऊंगा अभी आपको, सिलेक्शन कैलम का कम है लेकिन विकेटें ज़्यादा निकाल के आ रही हैं, वो मैं आपको टीम सिलेक्ट करते हुए बताऊंगा। तो नॉर्दर्न सुपर चार्जर्स के लिए लास्ट टाइम सबसे अच्छे रहे थे हैरी ब्रूक, पांच मैच में one eighty nine, forty seven की एवरेज से, एक अर्धशतक भी है। सिम्पसन सात मैच एक सौ बावन, अड़तीस की एवरेज, एक अर्धशतक है। डेविड विली सात मैच एक सौ बत्तीस, एक अर्धशतक और एडम लाइथ पांच मैच में चालीस रन।
विकेट्स में आदिल रशीद सात मैच बारह विकेटें, बेन रेन चार मैच छः, डेविड विली सात मैच पाँच, पॉट्स पाँच मैच तीन, कैलम परकिंसन दो मैच तीन और एडम लाइथ को पाँच मैच में दो विकेट। ये थोड़ी स्पिन भी डालते हैं तो वो ऑफ ब्रेक बॉलिंग भी करते आपको दिख सकते हैं एडम लाइथ। सो फ्रेंड्स, जब आप देखेंगे इनके फुल स्टैट्स प्लस इन्फो, आपको यहाँ पे रियलाइज होगा कि एक्सपीरियंस वाइज यहाँ पे फाफ डु प्लेसी बहुत एक तरफा आगे हैं। ब्रावो, डेविड वीज, ये कुछ प्लेयर्स हैं उनके साथ जो आप कह सकते हो काफ़ी एक्सपीरियंस है, बट बल्लेबाजी में अपने सीएसके के टीममेट ब्रावो के साथ Faf du Plessis, former CSK कहना चाहिए, अब तो बेंगलोर में आ चुके हैं फाफ डु प्लेसी, बट काफ़ी अच्छी दोस्ती है और दोनों यहाँ पे एक दूसरे को समझते हैं, तो दोनों का मैं रोल अच्छा समझता हूँ टीम के लिए रहने वाला है। इसके साथ साथ डेविड विली है जो एक्सपीरियंस भी रखते हैं, टीम के वाइस कैप्टन भी है। ये तीन प्लेयर्स आपकी टीम में हंड्रेड परसेंट रहने चाहिए, इनको ड्रॉप मत करिएगा। डेथ बॉलिंग ड्वेन ब्रावो की, ठीक है, और वो दस बॉल भी नब्बे से सौ हो सकता है इकट्ठे डाल लें। फाफ डु प्लेसी जानते हैं, ड्वेन ब्रावो ये कर सकते हैं, ठीक है। Then Roelof van der Merwe और जॉर्डन क्लार्क है, जिसमें मुझे रूलोफ वैंडरबर्व काफ़ी अंडररेटेड प्लेयर लगते हैं, विकेट्स भी निकालते हैं, इक्कीस का एवरेज भी है बल्ले से, ठीक है, दस अर्धशतक लगा चुके हैं। ये कुछ प्लेयर्स हैं जिनके लिए आप ध्यान रखेंगे टीम में। बल्लेबाजी में एडम लाइथ का एवरेज ठीक है, एडम होजे का एवरेज अच्छा है, लेकिन थोड़ा सा इनकंसिस्टेंट रहे हैं रिसेंट टाइम्स में, ठीक है, रिसेंट टाइम्स में। हैरी ब्रूक बढ़िया रहे हैं, पैंतीस की एवरेज भी है। तो ये है इनकी टीम। बॉलिंग में वहाब रियाज एक्सपीरियंस बोलता है भाई, Adil Rashid good spinner, Kallum Parkinson young but form में आ रहे हैं, बेन रेन भी हैं और मैटी पॉट्स रिसेंटली जो इंग्लैंड के लिए टेस्ट मैच खेले थे इंडिया के सामने भी, ठीक है, ध्यान रखना। इस मैच में बाई सेल में मैंने सबसे पहले आपको बता दूं लॉरी इवेंस के कुछ शेयर बाय किए हैं और मैं आपको सजेस्ट कर सकता हूं कि अच्छी पिक हैं, दो से थ्री डाउन आ सकते हैं। देखो अगर पहली बल्लेबाजी आती है मैनचेस्टर ओरिजिनल्स की फिर तो सेफ पिक हो जाते हैं, क्योंकि ये बंदा कैचिंग पोजीशंस में भी रहता है और कहीं ना कहीं at the rate of twenty three एक अच्छी बाय बन जाता है, क्योंकि अगर बीस भी रन कर दिए तो इतने पॉइंट तो ये दे ही जाएंगे, और तीस रन कर दिए, चालीस रन कर दिए तो दुगने भी पॉइंट दे सकते हैं, और वो काबिलियत है लॉरी इवेंट्स में। तो एक तो ये ऑप्शन हो गए। जॉस बटलर सीधा सीधा आपके मल्टी बैगर पिक भी हैं और बाय भी कर सकते हो considering opening plus wicket keeping है, ठीक है। फिल सॉल्ट भी एक ऑप्शन है, ये मल्टी बैगर में मैं दोनों सजेस्ट करूंगा, फिल सॉल्ट और बटलर। रसल को भी मैंने बाय किया है। Sean Abbott not a bad pick for thirty two, Wanindu Hasaranga खेलेंगे नहीं, सीन अबॉट कुछ रन भी कर सकते हैं। ग्लीसन है, पार्किंसन है, पार्किंसन को एक्चुअली रिस्क लेके सेल कर सकते हो, बट प्रॉब्लम यह है कि अब जैसे कल भी मैंने आपको जो लॉजिक बताया था वो लॉजिक एक्चुअली अच्छा था, हमने कल सेल किया था, I think ये था वो मेसन क्रेन का लॉजिक। मैंने आपको क्या कहा था, अगर विकेट भी लेते हैं बीस पॉइंट तो भी हमारा काम बन जाएगा। बीस पॉइंट इन्होंने विकेट के लिए केवल तीन ही डॉट बॉल डाली, लेकिन ये एक कैच कर गए जिस वजह से अपना पाँच का नुकसान हो गया। वरना वही लॉजिक से रीस टॉपले भी जैसे हमें प्रॉफिट देके गए, ये भी प्रॉफिट देके जाते even in case of one wicket. तो वैसा ही केस मुझे लग रहा है मैट पार्किंसन का, तो थोड़ा सा रिस्क लेके सेल कर सकते हो, ज़्यादा नहीं करना, बिल्कुल थोड़ा सा, ठीक है। फिर यहाँ फ्रेड क्लासेन है, हैरी ब्रुक है, हैरी ब्रुक भी अच्छे अच्छे मल्टी बैगर ऑप्शन रहेंगे, एडम लाइथ है, फाफ है, डेविड विली पे काफ़ी अच्छा रेट दे रखा है, बट इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं तो मैं इतना ज़्यादा सजेस्ट नहीं करूँगा सेल करने का, ठीक है। बाकी ये प्लेयर्स ही हैं जो मैं आपको सजेस्ट करूँगा। इनमें अगर आपको किसी और को सेल करना है, एक और रिस्क लेके आप आदिल रशीद पे ले सकते हो। In case of one wicket ये भी पॉइंट्स दे सकते हैं आपको अच्छे खासे। और मल्टी बैगर में अच्छे अच्छे रिटर्न वाले प्लेयर हैं। कल भी आई थिंक काफ़ी तगड़े रिटर्न वाले प्लेयर बने हैं। फास्ट बॉलर काफ़ी इंपॉर्टेंट थे नेथन एलिस। वैसे ही कुछ आज भी आप ट्राई कर सकते हो। देखो एंड्रे रसल जैसे प्लेयर पे दस का रिटर्न है तो कुछ मल्टी बैगर शेयर तो बनते हैं। क्वालिटी ऑलराउंडर है, हमें पता है मल्टी बैगर बनने के सक्षम है। फिल सॉल्ट को हम थोड़ा सा ले लेते हैं क्योंकि लोग क्या करेंगे, बटलर को ही लेंगे। लॉरी वैंस पे रिटर्न अच्छा है, ग्लीसन है, मार्किंसन है, फाफ डुप्लेसी पे भी रिटर्न कम रहेगा, जो कि समझते भी हैं क्यों, बढ़िया प्लेयर हैं। बाकी डेविड विली पे रिटर्न अच्छा है और मैं आपको बता दूं वन डाउन भी आ सकते हैं, ठीक है, ध्यान रखना। तो ऐसे प्लेयर्स पे आप थोड़ा गौर करके बढ़िया कर सकते हो। दोस्तों टीम सिलेक्ट करते समय आपको दिखेंगे यहाँ पे विकेट कीपिंग सेक्शन में सिम्पसन, पेपर, सॉल्ट और बटलर है। क्या अजीब बात है, यहाँ पे पेपर भी आ गए और सॉल्ट भी आ गए और बटलर भी आ गए खाना बनाने के लिए। जिसको नहीं पता, पेपर काली मिर्च को कह सकते हो, सॉल्ट नमक को कह सकते हो और बटलर खाना बनाने वाले को। तो ये तो चलो मजाक की बात होगी। पीयूष भाई आप तो जोक भी समझा देते हो, हंसने भी नहीं देते। अरे यार हंस के क्या करोगे, यहाँ नॉलेज प्राप्त करो, ठीक है। जोक तो मैं सुनाता रहूँगा, स्टैंड अप कॉमेडी भी स्टार्ट कर लेंगे, कोई बात नहीं अभी। लेकिन विकेट कीपिंग में बटलर बहुत इंपॉर्टेंट है यार। ओपनिंग के साथ आपको ये देंगे wicket keeping which is crucial. Plus मैं मानता हूँ रिसेंट फॉर्म उतना अच्छा नहीं रहा, बट कंसिडरिंग बटलर है भैया, बॉस बटलर, उनको तो लेना ज़रूरी है और किसी भी हालत में इनको ड्रॉप मत करिएगा, ठीक है। अब सीवीसी आप नहीं ले रहे ना तो भी आपको आधे लोगों के सीवीसी दिखेंगे, तो टीम में जरूर लो, लेकिन कैप्टन वाइस कैप्टनसी अगर रिस्क लेनी है तो मत दो, क्योंकि ऑप्शंस और भी हैं, ठीक है, मैं बताऊंगा। फिल सॉल्ट को मैंने रखा है, लेकिन मैं थोड़ा सा कंफ्यूज था, नमक को रखा जाए, फिल सॉल्ट को रखा जाए या ना रखा जाए। सिम्पसन जो है मुझे लगता है मिडल सेक्स के बहुत इंपॉर्टेंट खिलाड़ी हैं, लेकिन यहाँ लोअर ऑर्डर में आते हैं, ठीक है। तो नॉर्दर्न सुपर चार्जर्स के लिए भी लोअर ऑर्डर में दिखेंगे। पेपर को मैं ध्यान नहीं दूंगा, ठीक है, एसेक्स के खिलाड़ी हैं पेपर, बट मैं यहाँ पे ध्यान नहीं दूंगा। बल्लेबाजी में फाफ डु प्लेसी मस्ट है, वो जाते हैं। ओपनिंग पे आपको दिखने चाहिए, अगर ओपनिंग नहीं तो ज़्यादा से ज़्यादा वन डाउन, इससे नीचे नहीं आएंगे। क्लासी प्लेयर हैं और बढ़िया प्लेयर हैं, इनको मैं जरूर रखूंगा। हैरी ब्रूक इसी टीम के लिए मिडिल ऑर्डर में आपको दिखेंगे, इनको भी मैं लूंगा और काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग प्लेयर हैं, इनका ध्यान रखना। रिसेंट फॉर्म बढ़िया रहा है, रन्स काफ़ी अच्छे करते हैं। फिर आई रिमेंबर अपनी डेब्यू पे ही द हंड्रेड की फिफ्टी भी लगा दी थी। इसके अलावा एडम लाइथ है, ये भी अच्छे प्लेयर है, रिसेंट ईयर इनके अच्छे रहे हैं, लेकिन पिछले साल पाँच मैच में केवल चालीस रन किए द हंड्रेड में। मच बेटर प्लेयर, दो विकेटें भी थी, लेकिन much better player than the stat suggest. Opening पे आएंगे, बढ़िया प्लेयर है, स्कोरिंग करते हैं। एश्टन टर्नर थोड़े लोअर ऑर्डर में आएंगे, डिफरेंशियल प्लेयर की कैटेगरी में मैंने लॉरी वैंस को रखा है, टू से थ्री डाउन आपको दिख सकते हैं। Similarly Adam Hose, Tristan Stubbs पहला मैच अपना मिस करेंगे, ठीक है, ये हर वनिंदु हसरंगा की जगह टीम में आए हैं, लेकिन अभी साउथ अफ्रीका का मैच है आज, आपको पता होगा आयरलैंड से, तो वहाँ खेलेंगे। वेन मार्टसन वन डाउन के प्लेयर हैं, डिफरेंशियल बन सकते हैं। लेवन बी और एक्रामैन में अगर यहाँ एक्रामैन खेलते हैं, I will suggest Ackermann because he is a good man and a good player, ठीक है, ध्यान रखना। अभी नोटिस करो दोस्तों, आप मेरी जो टीम देख रहे हो, या पीयूष भाई आपने तो एक ही बल्लेबाजी, एक ही टीम के बल्लेबाज ले लिया, अरे देखो ओपनर को लिया और एक मिडल ऑर्डर प्लेयर को, लेकिन मैंने यहाँ पे ऑलरेडी इस टीम के मैनचेस्टर के ओरिजिनल्स जो है टीम, दोनों ओपनर कवर कर लिए हैं। तो ये मत सोचना कि मैनचेस्टर के बल्लेबाज नहीं रखे, क्योंकि मैनचेस्टर के हम कुछ ऑलराउंडर भी लेंगे।
जैसे एंड्रे रसल जो आपको ओवर भी देते हैं और बल्लेबाजी भी। अब देखो ये फिफ्थ बॉलर हैं या सिक्स्थ बॉलर, अगर तो फिफ्थ हैं तो डायरेक्ट कैप्टन के ऑप्शन है, अगर सिक्स्थ हैं तो वीसी करके बटलर को कैप्टन करेंगे। ये मेरी स्ट्रेटजी है, बाकी हम देखेंगे डेडलाइन टाइम पे क्या भाई यहाँ पे टीम खिलाई गई है। ठीक है, वनिंदु हसरंगा खेलने नहीं वाले तो मैंने नहीं लिया है। डेविड विली को मैंने लिया, बिल्कुल इस टीम के लिए एक्सपेक्टेड है नॉर्दर्न के लिए वन डाउन या मिडल ऑर्डर में आ जाएं, प्लस ये रन्स के साथ आपको विकेट्स भी देते हैं। ठीक है, ब्रावो को भी मैंने टीम में रखा है, डेथ में बॉलिंग करते आपको दिख जाएंगे, क्रूशल ऑलराउंडर हैं, मेजरली आपको डेथ बॉलिंग के तौर पर दिखेंगे। डेविड वीस मोस्ट लाइकली इस मैच में मिस करेंगे, सीन एबॉट मोस्ट लाइकली खेलेंगे और बढ़िया बॉलर हैं। रूल ऑफ एंडर में डिफरेंशियल है, जॉर्डन क्लार्क, वॉल्टर और ओले एडवर्ड रॉबिन्सन से ऊपर सजेस्ट करूंगा। रूल ऑफ एंडर में अगर खेलते हैं डिफरेंशियल बन सकते हैं, प्लीज़ इनका गौर करना। स्पिन वाला लॉजिक इनके लिए भी वर्क करता है, ये लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स हैं, आरसीबी के लिए भी खेल चुके हैं आईपीएल में सेकंड सीजन में और बढ़िया भी किया था, फाइनल तक गई थी तब आरसीबी। अभी दोस्तों ये चीज़ मैं आपको बता दूं कि अगर आपको इनको लेना है, ब्रावो को तो हम ले रहे हैं, ठीक है, एक ऑलराउंडर और चाहिए तो आपको फिल सॉल्ट को ड्रॉप करना पड़ेगा। अब चीज़ें नमकीन करनी है या नहीं वो आपके ऊपर है, लेकिन मैंने फिलहाल नमकीन करके फिल सॉल्ट को टीम में रखा हुआ है। बॉलिंग में आदिल रशीद लास्ट सीजन अच्छा गया था इनका, I think कि आप देखो तो स्पिन के मामले में इस ग्राउंड पे हेल्प भी है और आदिल रशीद ही बेस्ट स्पिनर है, उनको मैंने लिया है। इसलिए डिफरेंशियल के तौर पर मैट पार्किंसन है और कैलम पार्किंसन है। केलम पार्किंसन ने इस साल चैंपियनशिप होती है इंग्लैंड में, वहाँ पे ज़्यादा विकेट, चैंपियनशिप मतलब कि आप कह लो कि लॉन्ग फॉर्मेट मैचेस, वहाँ पे अपने ब्रदर, ट्विन ब्रदर हैं, ट्विन ब्रदर, ये लेग स्पिन करते हैं, ये लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स स्पिन करते हैं। तो कैलम पार्किंसन ने वहाँ मैट पार्किंसन से ज़्यादा विकेट लिया है। ठीक है पीयूष भाई, टी ट्वेंटी टूर्नामेंट भी हुआ होगा उसमें ज़्यादा किसने लिया, उसमें भी इस साल कैलम पार्किंसन ने ज़्यादा लिया है। तो ये चीज़ का देख के चलना। ज़्यादा बड़ा नाम मैट है, इंग्लैंड के लिए खेले मैट हुए हैं, लेकिन कैलम पार्किंसन ट्विन ब्रदर भी पीछे नहीं है, इस साल दोनों टूर्नामेंट्स में ज़्यादा विकेट निकाल के आए हैं। बट मैं ज़्यादा जा ही नहीं रहा वहाँ पे, क्योंकि मैंने वहाब रियाज जो कि डेथ बॉलिंग करेंगे नॉर्दर्न से और जो कि डेथ बॉलिंग करेंगे मैनचेस्टर से रिचर्ड ग्लीसन, उनको पिक किया। आप यहाँ मैटी पॉट्स फास्ट बॉलर, ठीक है, मैट पार्किंसन और केलम पार्किंसन पे जा सकते हो। जिमी ओवरटन इंजर्ड है, ये देखो लिखा भी हुआ है अनअवेलेबल। और फिर टॉम हार्टले आते हैं, डिफरेंशियल बताया मैंने, और एक player Ben Raine last season अच्छा किया था, बल्लेबाजी भी कर लेते हैं, इनकी स्ट्रेंथ क्या है, he can bat as well. But यहाँ पे मैं अभी इनका ज़्यादा सजेस्ट ना करते हुए हार्टले डिफरेंशियल करूँगा, बट मैंने अभी टीम में लिए है रिचर्ड ग्लीसन। ये बनती है मेरी टीम। जहाँ चीज़ें नमकीन नहीं करनी तो आप दूसरा प्लेयर ले सकते हो। 90% लोग सॉल्ट को लेके आएंगे, लेकिन कल हमने क्या रिस्क लिया था, कल हमने ओपनर को ही ड्रॉप करके लिया था यहाँ पे एक्स्ट्रा ऑलराउंडर, और वही ऑलराउंडर हमारे लिए जॉर्डन थॉम्सन 10-12 रन कर गए थे, ठीक है, और 2 विकेट भी ले गए थे। तो ये सॉल्ट की जगह आप रूल ऑफ एंडरमर्फ को चाहो कर सकते हो, क्योंकि सॉल्ट ने अगर रन नहीं किए कहानी खत्म, लेकिन ऑलराउंडर पास 2 मौके रहते हैं, ठीक है, ध्यान रखिएगा। ये कॉल आप अपने आप से ले लेंगे। मैंने अपनी कप्तानी वाइस कप्तानी यहाँ पे अभी दी है जॉस द बॉस बटलर को और वाइस कैप्टनसी रसल को। इसके अलावा आप पास अच्छे ऑप्शंस में डेविड विली और यहाँ पे फाफ डुप्लेसी है।
कुल मिला के ग्रैंड लीग में Buttler, Faf du Plessis, Russell, David Willey, इन पे भरोसा जताओ। अगर डेथ बॉलिंग पे भरोसा जताना है तो ड्वेन ब्रावो पे भी जता सकते हो। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी। नॉर्दर्न सुपर चार्जर्स के ज़रूर ज़्यादा प्लेयर मेरे पास है, लेकिन मैंने कैप्टन वाइस कैप्टनसी मैनचेस्टर के प्लेयर्स को दी है। सो don't think ये वन साइडेड टीम है, this is actually a balance team. मेरे को लगता है कि ये टीम अच्छा करनी चाहिए, आप सॉल्ट का ध्यान रखिएगा। उम्मीद करता हूँ इस वीडियो के थ्रू आपको हेल्प हुई। टेलीग्राम का लिंक आपको मैंने वीडियो की डिस्क्रिप्शन में दे रखा है और आपने ज़रूरी लिंक्स वहाँ पे प्राप्त कर लेने हैं और जल्दी से जुड़ जाना है टेलीग्राम में। चलिए अगली वीडियो में मिलते हैं।